Ayurveda Home Care में आपका स्वागत है। सुबह सुबह सिर दर्द के साथ उठना मतलब पूरा दिन बर्बाद हो जाना। सिर दर्द एक बहुत सामान्य समस्या है, पर कई बार ये इतना तेज होता है कि बर्दाश्त कर पाना मुश्किल हो जाता है। सभी को अलग अलग कारणों से सिर दर्द हो सकता है, लेकिन सिर दर्द का मुख्य कारण है सिर की मांसपेशियों में तनाव होना। कभी-कभी तो हम सिर दर्द को सहन कर लेते हैं, लेकिन कभी-कभी इसका दर्द असहनीय हो जाता है। यूं तो बाजार में कई तरह की दवाइयां मौजूद हैं जिनसे सिर में हो रहा दर्द तो खत्म हो जाता है, लेकिन इससे आपको कई तरह के नुकसान हो सकते हैं। पर आप चाहें तो ऐसे घरेलू उपाय हैं जिनसे आप अपना सिर दर्द चुटकी में दूर कर सकते हैं। कई बार पेट में गैस बढ़ जाने के कारण भी सिर दर्द होता है। इससे निजात पाने के लिए एक गिलास गुनगुना पानी लें और उसमें नींबू निचोड़ कर पी जाएं। इसमें आप थोड़ा सा शहद भी मिला सकते हैं। कई लोगों को तो शरीर में पानी की कमी के कारण सिर में दर्द होता है। ऐसे में है कि कुछ कुछ देर पर थोड़ी थोड़ी मात्रा पानी पीने से भी सिर दर्द शांत हो जाता है। तवे पर लौंग की कुछ कलियों को गर्म कर लीजिए। इन गर्म हो चुकी लौंग की कलियों को एक रुमाल में बांध लीजिए। फिर कुछ कुछ देर पर इस पोटली को सूंघते रहिए। आप पाएंगे कि सिर का दर्द कम हो गया है। लौंग पाउडर और नमक का पेस्ट बनाकर इसे दूध में मिलाकर पीने से भी सिर दर्द से आराम मिलता है। अगर आपका सिर ज्यादा तनाव या फिर नींद पूरी ना होने के कारण दुख रहा है तो अदरक वाली चाय पी लीजिए। सिर दर्द को दूर करने के लिए ये सबसे सरल और रामबाण इलाज है। टेंस मसल्स के कारण होने वाले दर्द में तुलसी भी रामबाण इलाज है। इसके लिए एक कप पानी में कुछ तुलसी की पत्तियां डालकर उबाल लें। फिर इस पानी को छानकर चाय की तरह पी लीजिए। आप चाहें तो मिठास लाने के लिए इसमें शहद भी डाल सकते हैं। सिर दर्द में काली मिर्च और पुदीने की चाय का सेवन करना भी बहुत फायदेमंद होता है। आप चाहें तो ब्लैक टी में पुदीने की कुछ पत्तियां मिलाकर भी ले सकते हैं। अगर बहुत कोशिश के बाद भी आपका सिर दर्द जाने का नाम नहीं ले रहा है तो एक सेब काट लें और उस पर नमक डालकर खाएं। सिर दर्द में राहत पाने के लिए ये एक बहुत कारगर उपाय है। कई बार हरे सेब को सिर्फ सूंघने से भी सिर का दर्द कम हो जाता है। सिर दर्द होने पर हरा पान चबाकर खाना चाहिए। पान में दर्द निवारक गुण होने के कारण सिर दर्द जल्दी ठीक हो जाता है। अगर सिर दर्द तनाव के कारण हो रहा है तो बर्फ के टुकड़े माथे पर रखें। इससे रक्त का संचार सही तरीके से होता है और सिर दर्द से छुटकारा मिलता है। पेपरमिंट भी सिर दर्द दूर करने के लिए फायदेमंद होम रेमेडी है। अगर आपको बार बार सिर दर्द की समस्या रहती है तो आप इसे चाय में मिला कर लीजिए। सिर दर्द से छुटकारा पाने का एक और अच्छा तरीका है कि आप यूकेलिप्टस तेल से मसाज करें। इस तेल में दर्द से छुटकारा दिलाने का गुण होता है और इससे तुरंत आराम भी पहुंचता है। आप धनिया, चीनी और पानी का घोल पीकर भी सिर दर्द से निजात पा सकते हैं। अगर आपका सिर दर्द जुकाम की वजह से है तो ये उपचार काफी असरकारी साबित होगा।
बहुत बार थकान के चलते बहुत तेज सिर दर्द होने लगता है। ऐसे में सिर दर्द से निजात पाने के लिए कुछ देर सो लेना एक अच्छा विकल्प है। सोने से हमारे दिमाग को शांति मिलती है और सिर दर्द अपने आप दूर हो जाता है। इन उपायों को अपनाकर भी यदि आपके सिर में लगातार दर्द बना रहे तो डॉक्टर को दिखाना ना भूलें। निरंतर दर्द रहने के पीछे का कारण माइग्रेन या फिर आपकी आंखों का नंबर बढ़ गया हो, ये भी हो सकता है। हम आपको ये भी बताना चाहेंगे कि रोजाना कुछ मिनटों के लिए कुछ सरल से योगासन से सिर दर्द और माइग्रेन अटैक से छुटकारा पाने में मदद मिलती है और वो योगासन है हस्तपदासन, सेतुबांधासन, बालासन, मर्जरियासन, पश्चिमोत्तानासन, पद्मासन और शवासन। दोस्तों, अगर आपको हमारे नुस्खे पसंद आ रहे हैं तो देखते रहिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। धन्यवाद।